यह एक High Voltage Line है जो 400 केवी की है। 400 केवी मतलब 4 लाख वोल्ट। लेकिन क्या कभी आपने दिमाग लगाया कि इस लाइन के इतने High Voltage को कौन मेजर करता है और मेजर करने वाला डिवाइस कैसा होगा? यदि आपने इस छोटे मीटर को देखा हो तो इसकी मैक्सिमम Voltage रेंज साढ़े सात सौ वोल्ट है और शायद ही हमने कभी इससे मैक्सिमम रेंज टेस्ट की होगी और बहुत से लोग तो ऐसे भी है जिन्होंने कभी Voltage टेस्ट ही नहीं किया और कुछ ऐसे भी है जो डायरेक्ट हाथ लगा के भी टेस्ट कर लेते हैं। अब हमें इस High Voltage को मेजर करने के लिए एक बहुत बड़ी साइज का मीटर बनाने की जरूरत है और मीटर को लाइन से कनेक्ट करने के बाद हमें बहुत दूर से ही Voltage देखना होगा, क्योंकि High Voltage का मैग्नेटिक फील्ड इतना स्ट्रॉन्ग होता है कि हमें इसके पास में जाने की जरूरत नहीं है, हमें दूर से ही यह अपने पास खींच सकती है। तो फिर हमने दो ट्रांसफार्मर बनाए जो high accuracy पे काम करते हैं, ct और pt। सबसे पहले हम ct को समझते हैं जिसकी फुल फॉर्म current transformer होती है। अब इसके नाम से ही पता चल रहा है कि यह करंट को मेजर करती है, लेकिन यह करंट को एक्चुअल में मेजर नहीं करती है। मान के चलते हैं इस transmission line से 1000 एम्पियर का करंट फ्लो करता है तो यह इस करंट को 5 एम्पियर तक रिड्यूस कर देगी और इस 5 एम्पियर को हम इस छोटे मीटर से मेजर कर सकते हैं। लेकिन यह कैसे किया जाता है इसको समझते हैं। यदि इस ct को ओपन करके देखें तो इसमें जो transmission line का जो वायर आ रहा है वह सीधा ही बाहर निकल जाता है, कहीं पे टच नहीं करता है। लेकिन इस वायर के चारों तरफ हम एक winding सेट करते हैं जिसको secondary winding बोलते हैं और secondary winding के हम दो टर्मिनल निकाल लेते हैं जिन पर हम करंट मेजर करेंगे। यहाँ पर यदि आप ध्यान से देखोगे तो प्राइमरी winding का काम यह मेन वायर ही करता है। अब यह वायर अपने आसपास में एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करता है और यही मैग्नेटिक फील्ड secondary winding तक पहुंचता है और secondary winding में भी करंट फ्लो होने लगता है। लेकिन secondary winding में बहुत सारे टर्न्स होते हैं जो करंट को 5 एम्पियर तक रिड्यूस कर देते हैं। लेकिन हम Voltage को कैसे भूल सकते हैं? यदि करंट कम होता है तो Voltage बढ़ जाता है। अब कितना Voltage बढ़ता है वह आप खुद ही देख लो। एक छोटी सी इक्वेशन है जो आप देख पा रहे हो। अब यह इक्वेशन कैसे बनी इसके लिए आपको इंजीनियरिंग करनी होगी, लेकिन इसको हम सिंपल वर्ड्स में समझते हैं जो बहुत ही गजब की इक्वेशन है। यहाँ N मतलब नंबर ऑफ टर्न्स है। अब N1 मतलब प्राइमरी winding और N2 मतलब secondary winding के टर्न। इसी तरीके से Voltage और करंट भी प्राइमरी और secondary winding के हैं। सबसे पहले हम करंट फाइंड आउट करते हैं। मानकर चलते हैं secondary winding के टर्न्स 200 है और प्राइमरी winding में तो एक ही टर्न है, तो यह टर्न ct की मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पर ही फिक्स कर देते हैं। और मान के चलते हैं यह High Voltage Line है तो इसमें 1000 एम्पियर का करंट फ्लो कर रहा है। अब यदि हमें secondary winding का करंट पता करते हैं तो हमें 5 एम्पियर का करंट मिल जाएगा। लेकिन अब Voltage का भी पता करते हैं। प्राइमरी और secondary winding में टर्न तो फिक्स है और मान के चलते हैं यह 400 केवी की लाइन है।
तो प्राइमरी winding का voltage 400 किलो वोल्ट हो जाएगा और secondary winding का अब voltage हम निकालते हैं तो हमें मिलता है 8 करोड़ voltage, जो हमारी पूरी तरीके से बैंड बजाने के लिए सफिशिएंट है। तो current transformer की यह एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। तो इसे सोल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, इसकी जो secondary winding के जो दो टर्मिनल है इसके ऊपर हम एक एमीटर लगाते हैं जो करंट को मेजर करता है। अब हम voltage निकालते हैं। 5 एम्पियर का करंट इस मीटर से फ्लो करेगा और इस मीटर का कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस भी होगा, मान लेते हैं 1 ओम का रेजिस्टेंस है। अब ओम का नियम कहता है voltage is equal to current into resistance होता है। Voltage हमें निकालना है, करंट 5 एम्पियर है, रेजिस्टेंस 1 ओम है, तो voltage हमें मिल जाएगा 5 वोल्ट। तो यह कैसे हुआ? अभी तो हमें 8 करोड़ voltage मिला था। यदि current transformer के secondary side में हम कोई भी load कनेक्ट नहीं करते हैं तो यह दोनों टर्मिनल ओपन रहेंगे और इनके बीच का जो रेजिस्टेंस है वह इनफाइनाइट होगा। तो यहाँ पर high voltage अपीयर होगा, लेकिन जैसे ही हम load कनेक्ट कर देते हैं तो एमीटर हमारा एक load की तरह काम कर रहा है। तो फिर यहाँ पर करंट भी फ्लो करने लग जाएगा और रेजिस्टेंस भी मिल जाएगा और हमारा voltage लिमिट में आ जाएगा। तो इस बात का हमेशा ध्यान रखा जाता है कि ct की जो secondary side है उस पर हमेशा कुछ ना कुछ load होना जरूरी है। यदि उस पर load नहीं रहा तो सब कुछ तबाह कर सकती है ये। अब ct में जो winding होती है उसको प्रॉपर इंसुलेशन और कूलिंग प्रोवाइड करवाने के लिए यहाँ पर ऊपर की तरफ ऑयल भरा रहता है। कौन सा ऑयल भरा रहता है यहाँ पे कमेंट बॉक्स में जरूर से लिखना, मैंने पहले भी कई बार बताया है। अब हमें यहाँ मीटर में 5 एम्पियर का करंट दिखाई दे रहा है, तो high voltage side में कितना करंट फ्लो कर रहा है इसी फॉर्मूले की हेल्प से हम पता कर लेते हैं। अब तीनों फेज के लिए अलग-अलग तीन ct लगे रहते हैं और वह इसलिए क्योंकि जब भी थ्री फेज अनबैलेंस हो तो हमें तीनों फेज के करंट की अलग-अलग इंफॉर्मेशन पता लग सके। इस करंट का तो काम हो गया। Voltage को मेजर करने के लिए हम एक दूसरा transformer लगाते हैं जिसको potential transformer बोलते हैं, जो जस्ट इसके पास में लगा रहता है। अब video को यहीं पे पॉज करो और एक क्वेश्चन का जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर से लिखना। यहाँ पे ct और pt दोनों कौन से कनेक्शन में कनेक्टेड है, सीरीज या parallel? यदि आप ct को सही से देखोगे तो ct का यह वाला इनपुट पॉइंट है और यह वाला आउटपुट, जो इस लाइन के सीरीज में कनेक्टेड है। लेकिन pt को देखोगे तो इसमें इनपुट का सिर्फ एक ही टर्मिनल है, आउटपुट का कोई टर्मिनल ही नहीं है। तो यहाँ पर pt parallel में कनेक्टेड है। pt इस लाइन में फ्लो हो रहे 4 लाख voltage को 110 वोल्ट में बदल देता है, लेकिन यहीं पर थोड़ा सा आगे एक power transformer रखा हुआ है जो इस 4 लाख voltage को सिर्फ और सिर्फ 132 केवी तक बदल पाता है और साइज में इसका 50 गुना से भी ज्यादा है। काम दोनों ऑलमोस्ट सेम टू सेम तरीके से करते हैं, लेकिन power transformer के नाम से ही पता चल रहा है कि यह हाई पावर को हैंडल करता है, जबकि potential transformer high accuracy पे काम करता है। यदि आपको और सिंपल लैंग्वेज में समझाऊं तो जैसे कोई बाइक है, यह भी 100 की स्पीड से चल सकती है और कई किलोमीटर तक जा सकती है, लेकिन ट्रेन भी 100 की स्पीड में चलती है और हाई load को उठा सकती है।
अब काम दोनों सेम ही तरीके से करते हैं। pt की डिजाइन की बात करें तो इसकी winding नीचे की तरफ होती है इस टैंक में, जहां पर ऑयल भरा रहता है। यह प्राइमरी winding होती है जिसको आयरन की कोर पर कुछ ऐसे सेट किया जाता है जिसकी एक साइड को High Voltage से कनेक्ट किया जाता है और इस winding की दूसरी साइड को ग्राउंड से कनेक्ट किया जाता है जो फेज voltage को मेजर करती है। अब लाइन और फेज voltage क्या होता है थोड़ा सा समझ लेते हैं। यह एक थ्री फेज की लाइन है और यदि इस थ्री फेज के दो फेज के बीच में यदि हम voltage देखते हैं तो इसको हम Line Voltage बोलते हैं, और यदि हम एक फेज और एक न्यूट्रल के बीच में voltage देखते हैं तो इसको हम फेज voltage बोलते हैं। और फेज voltage Line Voltage से ऑलमोस्ट आधा होता है, इसलिए pt में फेज voltage मेजर किया जाता है ताकि एक तो हमें ज्यादा voltage को हैंडल नहीं करना पड़ेगा और voltage कम होगा तो इंसुलेशन कम लगेगा और इस transformer की साइज भी छोटी होती जाएगी। इस कोर की दूसरी साइड में secondary winding को कनेक्ट किया जाता है जिसमें नंबर ऑफ टर्न्स कम होते हैं और प्राइमरी winding में नंबर ऑफ टर्न्स ज्यादा होते हैं। अब प्राइमरी winding को जितने voltage से कनेक्ट किया जाएगा उतने ही इसमें नंबर ऑफ टर्न्स होंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे आपने pt को 11000 वोल्ट की लाइन से कनेक्ट किया तो प्राइमरी winding में 11000 टर्न होंगे और secondary winding में हमें 110 वोल्ट चाहिए तो 110 टर्न होंगे। और यह फॉर्मूला भी हमें यही बता रहा है कि जितना voltage जिस साइड में उतने ही टर्न, लेकिन ct के केस में यह उल्टा हो जाता है। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो current voltage के इनवर्स प्रपोजन में होता है। अब जैसे ही प्राइमरी winding में सप्लाई दी जाती है तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा। यही मैग्नेटिक फील्ड secondary winding तक पहुंचेगी और secondary winding में भी voltage इंड्यूस होगा और secondary winding में हमें 110 वोल्ट मिलेगा जो हम मीटर लगा के आसानी से चेक कर लेते हैं। pt की वर्किंग आप इस power transformer वाले video से समझ सकते हो जो ऑलमोस्ट सेम है। अब ct और pt का काम voltage और current को कम करके हमें रीडिंग दिखाना नहीं है, बल्कि जब High Voltage Line में कोई फॉल्ट आता है तो High Voltage और current इस लाइन से फ्लो करेंगे और सेम current और voltage pt से भी फ्लो करेगा। तो इनके साथ में रिले लगी रहती है जो इस एक्स्ट्रा High Voltage और current को डिटेक्ट करती है। इसलिए ct और pt के आउटपुट साइड में मल्टीपल पॉइंट निकलते हैं जिसमें से कुछ current को मेजर करने के काम आते हैं, कुछ फॉल्ट को डिटेक्ट करने के काम आते हैं। इसलिए इनको measuring device बोलते हैं जो High Voltage Line और यहाँ पर लगे जितने भी इक्विपमेंट्स हैं उनको फॉल्ट से बचाते हैं।